नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Success Plus Academy के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। दोस्तों आज हम बात करेंगे G7 की। इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा G7 कब फॉर्म हुआ था, क्यों हुआ था, क्या इसके पर्पस थे, क्या इसके मायने थे और ये वर्ल्ड में क्या इन्फ्लुएंस रखता है। दोस्तों आपको पता होगा इस बार का समिट जर्मनी हो, होस्ट कर रहा है। पिछला समिट जो था वो यूके ने होस्ट किया था। चलिए दोस्तों अब शुरू करते हैं। आप इसमें जानेंगे G7 and its importance to the world, ये आपको पूरा एक्सप्लेन किया जाएगा। साथ ही दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए और सारी अपडेट सबसे पहले पाइए। साथ ही दोस्तों हमारा जो ऑफिशियल ऐप है Success Plus Academy, ये प्ले स्टोर पे आ चुका है। आप वहाँ जाइए, इसको डाउनलोड कीजिए, क्योंकि दोस्तों यूट्यूब पे हमारा जो भी वीडियो अपलोड होता है उसका जो भी कंटेंट, उसकी पीपीटी, प्रेजेंटेशन जो भी होती है वो आपको वहाँ पे फ्री में एक्सेस करने को मिलती है। साथ ही दोस्तों हमारा जो Web Portal है study dot success plus academy dot com, ये भी अब ऑनलाइन है। आप डायरेक्ट भी लॉगिन कर सकते हैं, लेकिन याद रखिएगा आपको इस कोड के साथ में लॉगिन करना है, तब आप लॉगिन कर पाएंगे और आप फ्री कंटेंट को एक्सेस कर पाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों उससे पहले मैं चाहूँगा कि आप एक क्वेश्चन अटैम्प्ट करें। In December 2021 Olaf Scholz defeated and become the chancellor of Germany. उन्होंने किसको डिफीट करके जो चांसलर का पद है वो पाया था? ये आपके चार ऑप्शन है। मैं चाहूँगा आप इसको अटेम्प्ट करें, इसका आंसर आपको वीडियो के एंड में दे दिया जाएगा। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं कि हम इस लेक्चर में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम देखेंगे ये न्यूज़ में क्यों है। तो न्यूज़ में क्यों है ये आपको मैंने साइड में बता दिया है। ये जो हमारे पीएम हैं नरेंद्र मोदी जी, ये अभी म्यूनिक गए हैं G7 का समिट अटेम्प्ट करने, अटेंड करने के लिए। ये आप तस्वीरें देख सकते हैं इनकी, इन्होंने ट्विटर पर ट्वीट की थी। साथ ही दोस्तों अब इसमें आप जानोगे कि G7 क्या है, क्या इसकी इंपॉर्टेंस है वर्ल्ड को, इंडिया को, और इंडिया क्यों इस, इनके लिए इंपॉर्टेंट है, इनकी कैसी वर्किंग रहती है, क्या ये बायस्ड रहते हैं वेस्टर्न कंट्रीज़ की तरफ या फिर सबके लिए बराबर रहते हैं या फिर डेमोक्रेसीज़ के लिए बराबर रहते हैं। फिर दोस्तों इंडिया के लिए इंपॉर्टेंट क्यों है और इंडिया इनके लिए इंपॉर्टेंट क्यों है, ये हम दोनों चीज़ें देखने वाले हैं। फिर दोस्तों हम देखेंगे कि एक नेचुरल समिट है या फिर ये वेस्ट की हेजेमनी है। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा G7 में कौन-कौन से देश आते हैं। ये सात देश जो हैं ये G7 में आते हैं, Germany, UK, France, Canada, US, Italy और जापान। अब दोस्तों ये जब ग्रुप बना था नाइनटीन दोस्तों 1975 में जी एट बना था। जी एट क्या था? ये G7 countries plus Russia. दोस्तों रशिया को इन्होंने 2014 में बाहर कर दिया, ये बोल गए कि तुमने क्रीमिया को इन्वेड किया है, ऐसा बोल के दोस्तों रशिया इस ग्रुप से बाहर हो गया। हालांकि अब रशिया ट्राई कर रहा है कि वो G7 या जी एट जैसा एक इतना इन्फ्लुएंशियल ग्रुप बनाए जो वर्ल्ड पे इसके बराबर इन्फ्लुएंस रखता हो। अब दोस्तों देखते हैं G7 कंट्रीज में कौन कौन सी है, Germany, UK, France, Canada, US, Italy, Japan. इसमें रशिया मिला दोगे तो जी एट, और दोस्तों ये वाली कंट्रीज अगर आप मिला दोगे तो ये जी ट्वेंटी ग्रुप बन जाएगा। यहाँ पे आप लिख लीजिए जी ट्वेंटी। तो दोस्तों ये जो तीन मेजर ग्रुप हैं ये पूरे वर्ल्ड में इन्फ्लुएंस अच्छा खासा रखते हैं। दोस्तों इन देशों को देख के आपको क्या लगता है, क्या याद आता है?
Germany, UK, France, Italy. दोस्तों ये चार पांच जो देश थे ये कॉलोनीज़ बनाने में आगे रहे थे और ये जो देश है इन पे इंडस्ट्रियलाइजेशन बहुत जल्दी हुआ था, इस वजह से यहाँ पे इंडस्ट्रीज आई, ये डेवलप्ड हो गए और इनको डेवलप्ड नेशन का दर्जा मिल गया। तो दोस्तों इस वजह से इनका ये समिट होता है। अब हम देखते हैं कि G7 क्या है। G7 दोस्तों जैसा जैसा कि आपको पता है 26 जून से 28 जून को फोर्टी एट्थ G7 का समिट हो रहा है। जर्मनी इसको होस्ट कर रहा है और यहाँ पे पीएम मोदी को इनवाइट किया गया है जर्मन चांसलर ओलाफ स्कोल्ज के द्वारा। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं ये उन्नीस सौ पचहत्तर में दोस्तों जी एट बना था। उन्नीस सौ पचहत्तर में इसको कनाडा को भी शामिल किया गया था, रशिया को भी शामिल, रशिया उसमें था उस वक्त, इंडस्ट्रियलाइज कंट्री थी, तो कनाडा को शामिल करने के बाद में जी एट बन गया था। फिर दोस्तों 2014 में जैसे कि रशिया को हटा दिया जाता है तो ये वापस से G7 बन जाता है। इससे पहले दोस्तों हमारे जो प्रधानमंत्री थे मनमोहन सिंह जी, उन्होंने अब तक की पाँच G7 या जी एट की मीटिंग अटेम्प्ट की थी, अटेंड की थी। और अभी दोस्तों हमारे पीएम मोदी ने एक मीटिंग जी एट की अटेंड की थी और उसके बाद में ये G7 की इनकी दूसरी मीटिंग है। ठीक है दोस्तों, 2000 यहाँ पे 14 कर लीजिए, Russia thrown out cause of Crimea invasion. ठीक है, उसके बाद ये G7 बन गया। फिर दोस्तों जो पिछला समिट था जो यूके ने होल्ड होस्ट किया था फोर्टी सेवन्थ, वहाँ पे दोस्तों पीएम मोदी इनवाइटेड थे और वो वहाँ पे जाके ऐसे बोल रहे थे कि India is a natural ally of G seven. ऐसा कहने के बहुत मायने होते हैं दोस्तों, क्योंकि इंडिया भी एक डेमोक्रेसी है, इंडिया डेवलपिंग कंट्री है, साथ ही दोस्तों इंडिया को उनका मार्केट भी चाहिए। ये आगे हम और बात करेंगे। अब दोस्तों इसमें देखते हैं क्या है। सेवन लार्जेस्ट डेवलप्ड कंट्री, जैसा कि मैंने आपको बताया था, and economies whose government leaders meet annually. साल दर साल ये मीटिंग होती है दोस्तों, किस लिए? इकोनॉमिक और मॉनिटरी इश्यूज। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं अभी महंगाई का दौर है, इसको भी वहाँ पे डिस्कस किया जाएगा, क्योंकि रशिया ने, रशिया और क्रीमिया युद्ध के वजह से जो महंगाई बढ़ी है उसका जो आउटकम है उसको हम कैसे कम कर सकते हैं, इस पे भी ये लोग बात करेंगे। हालांकि दोस्तों ये अभी मेजरली इनका फोकस यूक्रेन और रशिया वॉर पे ही रहने वाला है, क्योंकि हमारे यूएस के जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने भी अभी उनकी, उनका एक बयान आया उनके ऑफिस से कि हम लोग रशिया पे बहुत ज़्यादा सैंक्शन लगाने वाले हैं, वो भी आपको इस वीडियो में मैं अभी बताऊंगा। अब दोस्तों पर्पज़, पर्पज़ इसका सीधा सा है, international economic issues and sometimes global problems. अब दोस्तों इनका इतना इन्फ्लुएंस क्यों रखता है? सबसे पहला यूएन के बाद में दोस्तों सबसे ज़्यादा पावरफुल कंट्रीज जो है वो यहाँ पे है, ठीक है। और यूएन में तीन, यूएनएससी में तीन परमानेंट मेंबर यहाँ पे बैठते हैं, कौन कौन से? फ्रांस, यूएस और यूके, ये तीनों परमानेंट मेंबर्स हैं। तो इस वजह से दोस्तों इसका इन्फ्लुएंस जो है वो बढ़ जाता है। जब दोस्तों रशिया इसका मेंबर बना था 1997 में, तब वहाँ पे एक और परमानेंट मेंबर था, लेकिन अब आपको पता है 2014 में उसको हटा दिया गया था। दोस्तों अगर अपन नॉर्मल वैल्यू पर जीडीपी को देखें तो G7 जो ग्रुप है वो 46% जीडीपी का स्टेक अपने पास में रखता है। तो दोस्तों ऐसे में आप देख सकते हैं इनके पास कितना बड़ा इकोनॉमिक स्टेक जो वर्ल्ड का है वो है। इस वजह से दोस्तों ये इन्फ्लुएंस रखता है और इस वजह से इनका जो मेजर गोल होता है वो इकोनॉमिक इश्यूज़ पे बात करने का ही होता है। हालांकि दोस्तों ये एक बहाना है, यहाँ पे सारे टॉपिक डिस्कस किए जाते हैं।
अब देखते हैं दोस्तों G7 Group में जर्मन चांसलर ओलाफ स्कूल्स इस बार ये समिट होस्ट कर रहे हैं। जैसा कि आपको पता है G7 Group के परमानेंट हेडक्वार्टर्स नहीं है, जो भी कंट्रीज़ को होस्ट कर रही होती है वहीं पे इसका हेडक्वार्टर बना दिया जाता है। दोस्तों ये जर्मनी होस्ट कर रहा है और इसकी कैपेसिटी G7 की है और ग्रुप है जो वर्ल्ड सेवन रिचेस्ट नेशन, जो सात अमीर देश है, जो इंडस्ट्रियलाइज डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ है। ये याद रखना दोस्तों, ये दोनों शब्द आपको एक साथ बोलने हैं, इंडस्ट्रियलाइज डेमोक्रेटिक कंट्री, ठीक है। अब दोस्तों G7 की प्रेसिडेंसी जर्मनी के पास एक जनवरी 2022 से है और इनका जो कोट है, इनका जो गोल है वो ये है progress toward an equitable world. ये आपको किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है दोस्तों, इसलिए मैं चाहूँगा कि आप इसको याद रखें, progress towards an equitable world, this is the goal of the German G7 presidency had set itself for its programme, ठीक है। फिर दोस्तों छब्बीस अट्ठाईस जून के बारे में बीच में ये हो रहा है और अट्ठाईस जून को जब इनकी जॉइंट स्टेटमेंट सामने आएगी तब हम मैं आपको एक और वीडियो के साथ में बताऊंगा कि इस बार इनका जो समिट है वो कितना सक्सेसफुल रहा है या नहीं रहा है। चलिए दोस्तों ये आप देख लीजिए, Canada, France, France, Germany, Italy, Japan, UK, United States और यूरोपियन यूनियन। कई बार दोस्तों यूरोपियन यूनियन को इसका आठवां मेंबर भी बताया जाता है, लेकिन ये ऑफिशियली अभी है नहीं। लेकिन यूरोपियन यूनियन यहाँ पे हर जगह बैठता है, बस वो वोटिंग राइट्स में अपना कुछ भी कर नहीं पाता है, बाकी परमानेंट मेंबर आप इसको एक कह सकते हो। अब दोस्तों ये इनवाइट किस किस को किया इन्होंने, Argentina, India, Indonesia, Senegal, South Africa और यूक्रेन। यूक्रेन से जेलेंस्की भी यहाँ पे आएंगे, तो हो सकता है ये टॉपिक डेलिबरेटली यूज़ बार बार न्यूज़ में आए, आप इसको देखने को मिले। साथ ही दोस्तों United Nation, W H O, W T O, I M F और साथ ही दोस्तों बहुत सारे जो इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है वो भी इसमें भाग लेने आ रही हैं। हमारे भी इंडिया से प्राइम मिनिस्टर वहाँ पहुँच चुके हैं। अब दोस्तों हम देख सकते हैं कि इनका जो पर्पज़ रहने वाला है वो अभी इस मीटिंग का क्या रहने वाला है। The group of G7 countries it's set to announce a ban on Russian gold imports amid the war in Ukraine. ठीक है, यूएस प्रेसिडेंट के ऑफिस ने पहले ही कह दिया है कि ये हम इस पे इस बार ज़्यादा फोकस करने वाले हैं, रशिया को हम काउंटर करने के लिए काम कर रहे हैं। फिर दोस्तों अब देखते हैं इंडिया का व्यू क्या है। इंडिया वहाँ, इंडिया के पीएम वहाँ पहुँच चुके हैं म्यूनिख में। दोस्तों इंडिया वहाँ पे गया है, इंडिया का जो स्टेटमेंट आया है उस पर ये लिखा था कि इंडिया वहाँ पे energy, food security, counter terrorism, environment और डेमोक्रेसी पे बात करने गया है। दोस्तों जैसा कि ये इंडिया के लिए जो काउंटर टेररिज्म जो अभी जो ये है ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अभी हमारे कश्मीर भी एक जी ट्वेंटी का समिट होल्ड होस्ट करेगा। और साथ ही दोस्तों फूड सिक्योरिटी, क्योंकि आपको पता है रशिया यूक्रेन वॉर की वजह से जो गेहूं की सप्लाई है वो बहुत ज़्यादा प्रभावित हुई है, इस वजह से फूड सिक्योरिटी, एनर्जी क्राइसिस आपको पता ही है पूरा यूरोप रशिया पे डिपेंड करता है, इंडिया भी रशिया पे डिपेंड अब धीरे धीरे होने लग गया है। साथ ही दोस्तों एनवायरनमेंट, पिछली बार C O P twenty six summit में भी पी एम मोदी ने कहा था कि जो जिन्होंने पोल्यूट किया है एनवायरनमेंट को उनको मस्ट पे करना होगा, जो डेवलपिंग कंट्री है उनको थोड़ी रियायतें देनी होगी, तो इस पर भी पीएम मोदी वहाँ पे बात करने गए हैं।
अब दोस्तों हम देखते हैं इंडिया G7 के लिए इंपॉर्टेंट क्यों है। सबसे पहला दोस्तों आप अपने दिमाग में लाओ चाइनीज़ इन्फ्लुएंस। चाइना का जो इन्फ्लुएंस है एशिया में बढ़ गया, अफ्रीका में बढ़ गया और यूरोप में भी बढ़ रहा है, ठीक है। तो अब चाइना को काउंटर करने के लिए चाइना के बराबर प्रोड्यूसिंग कंट्री यूरोप को, यूएस को, वेस्ट को बनानी पड़ेगी और इंडिया कैपेबल है कि वो चाइना को काउंटर कर सकता है। साथ ही दोस्तों इंडिया जो है वो इमर्जिंग मार्केट भी है, हमारी परचेजिंग पावर भी अब धीरे धीरे बढ़ रही है, तो हम वेस्ट का जो माल है वो भी अच्छा खासा खरीद रहे हैं। तो दोस्तों ये दो रीज़न आप खुद से समझ रहे होंगे, चाइनीज़ फियर और इमर्जिंग मार्केट। फिर दोस्तों वैक्सीन, ग्लोबल वैक्सीन सप्लाई में इंडिया की जो भूमिका है उससे आप मतलब अनजान नहीं हो। अब इंडिया ने बहुत सारे गरीब देशों को फ्री में वैक्सीन उपलब्ध करवाई है, बहुत सारे यूरोपियन कंट्रीज़ को भी इंपोर्ट करी है। साथ ही दोस्तों इंडिया जो है वो सबसे बड़ी डेमोक्रेसी है, तो ऐसे में डेमोक्रेसी पे जब भी बात आएगी तो इंडिया का नाम आएगा ही आएगा। फिर दोस्तों इस बार G7 कंट्रीज़ का टारगेट है कि हम इंडिया के थ्रू रशिया को आइसोलेट करने की कोशिश करें, इंडिया को रशिया से दूर करने की कोशिश करें। इस वजह से भी इस बार इंडिया G7 के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि दोस्तों इंडिया ने अभी तक हर जगह यूएन में भी एब्सटेन किया है या फिर वोटिंग करने से बचा है या फिर अगेंस्ट में वोटिंग की है। तो दोस्तों ऐसे में G7 चाहता है कि एक बार इंडिया खुल के रशिया का विरोध कर दे तो रशिया का जो नेचुरल अलाई है वो वहाँ से अलग हो जाएगा और इससे G7 को भी थोड़ी सी राहत की सांस महसूस होगी। फिर दोस्तों हम देखते हैं अब G7 इंडिया के लिए इंपॉर्टेंट क्यों है। सबसे पहला दोस्तों क्योंकि वहाँ पर अब यूरोपियन यूनियन बैठ रहा है और हमारे यूरोपियन यूनियन से कुछ खास अच्छे रिश्ते हैं नहीं। वो पीओके पे भी पाकिस्तान के फेवर में बोलता रहता है, पाकिस्तान को भी काफ़ी सारी रियायतें देता है। तो ऐसे में दोस्तों इंडिया को यूरोपियन यूनियन से अगर हमें अच्छा रिश्ता बनाना है, वहाँ उनका मार्केट यूज़ करना है, तो ऐसे में दोस्तों G7 इंडिया के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिर दोस्तों सात अमीर देश, इनका भी मार्केट हमें कैप्चर करना पड़ेगा, इनको भी हमें टारगेट करना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों जब तक पैसा रहेगा तब तक पावर रहेगी। जो भी जियोपॉलिटिकल इश्यूज़ हैं वो इसी पे चलते हैं। आज चाइना इतना इन्फ्लुएंशियल क्यों है? क्योंकि उसका पैसा है, वो सबको पैसा दे दे के उनको अपने डेट डेप्ट ट्रैप में फंसा रहा है। अब दोस्तों देखते हैं कि इंडिया के पास में G7 में एंटर, अगर इंडिया को परमानेंट सीट मिल जाती है, दोस्तों इसकी बात चल रही है कि इंडिया को G7 में बहुत जल्दी परमानेंट सीट मिल सकती है, हो सकता है इसका विस्तार हो G8 का, क्योंकि दोस्तों अब रशिया भी काउंटर कर रहा है, G7 ग्रुप के पैरेलल में ग्रुप बनाना चाह रहा है। तो ऐसे में दोस्तों ये वाला ग्रुप जो है, अभी जो वर्तमान का G7 है, ये चाहेंगे कि इंडिया इसका एक परमानेंट मेंबर बन जाए, क्योंकि दोस्तों अब इंडिया भी एक बहुत बड़ी इकॉनमी बनने जा रहा है। फिर दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था यूएनएससी के तीन परमानेंट मेंबर्स यहाँ पे बैठते हैं और इंडिया को इन तीनों परमानेंट मेंबर्स की कभी ना कभी ज़रूरत पड़ती रहती है। फिर दोस्तों अगर डिप्लोमेटिकली देखा जाए, अगर यहाँ पे एक सीट मिलती है तो दोस्तों हमारी भी आवाज़ जो है वो वर्ल्ड लेवल पे ज़्यादा सुनी जाएगी। इंडियन ओशियन में जो हमारा इन्फ्लुएंस है वो भी बढ़ेगा, इंडोनेशिया जैसे देश में हमारी काफ़ी बात मानेंगे।
चलिए दोस्तों, अब आ जाते हैं आज के क्वेश्चन पे। दिसंबर 2021 में ओलाफ स्कूल्स ने किसको हरा के जर्मनी के चांसलर वो बने थे? तो दोस्तों इसका सही आंसर है सी, एंजेला मार्केल को उन्होंने हराया था और 2021 में उन्होंने चांसलर पद हासिल किया था। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ G7 आपको अब तक का समझ में आया होगा क्यों ये बना था, क्या इसकी वर्किंग रहती है और क्या इसका इन्फ्लुएंस वर्ल्ड पे रहता है। अब दोस्तों जैसे ही इनकी कोई जॉइंट स्टेटमेंट सामने आती है तो सबसे पहले आपको हमारे चैनल पे देखने को मिलेगी। तब तक के लिए दोस्तों आप अपना ख्याल रखिए और अभी तक अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कीजिए। हमारा official app Success Plus Academy download कीजिए। धन्यवाद।